नमस्कार, स्वागत है उत्तराखंड लाइव में। देहरादून से बड़ी खबर आपको बता दें, 8 जनवरी को होगी त्रिवेंद्र कैबिनेट की बैठक। सचिवालय में बैठक होगी और कई प्रस्तावों पर इस बैठक में मुहर लग सकती है। तो ये बड़ी खबर आपको देहरादून से बता रहे हैं, जहां 8 जनवरी को त्रिवेंद्र कैबिनेट की बैठक होगी और कई अहम प्रस्ताव इस बैठक में पास हो सकते हैं। सचिवालय में कैबिनेट की बैठक होगी, कई अहम प्रस्तावों पर मुहर लग सकती है इस बैठक में। 8 जनवरी को त्रिवेंद्र कैबिनेट की बैठक। तो नए साल में ये त्रिवेंद्र सरकार की पहली बैठक होगी। 8 जनवरी को कैबिनेट की बैठक सचिवालय में, जिसमें कई प्रस्तावों पर मुहर लग सकती है। देहरादून से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, कई अहम प्रस्ताव पास हो सकते हैं इस बैठक में। प्रमोशन में आरक्षण समेत कई अन्य मांगों को लेकर SC/ST कर्मचारियों ने अपनी आवाज बुलंद की। इस दौरान प्रदेश भर में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति वर्ग के कर्मचारियों ने जिला मुख्यालयों पर जोरदार नारेबाजी के बीच प्रदर्शन किया और रैलियां निकाली। इस दौरान उन्होंने जिलाधिकारी के माध्यम से प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री को ज्ञापन भेजा। Uttarakhand SC ST employees federation Tehri Garhwal की शाखा ने अम्बेडकर पार्क में रैली का आयोजन किया। इस दौरान कर्मचारी नेताओं ने आरोप लगाया कि पदोन्नति में आरक्षण, सीधी भर्ती में रोस्टर से की गई छेड़छाड़ आदि समस्याओं के संबंध में फेडरेशन द्वारा कई बार सरकार से अनुरोध किया गया है, लेकिन इसके बावजूद सरकार द्वारा कर्मचारियों की मांगों पर कोई सकारात्मक कार्रवाई नहीं की गई है। तो SC/ST कर्मचारियों ने अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन किया और ज्ञापन सौंपा, मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री को संबोधित।
हमारा इस सरकार के प्रति बहुत ही आक्रोश है। हमारे पूरे समाज में एक इस सरकार के प्रति बहुत गलत मैसेज आ रखा है और ऐसे मनुवादी विचारधारा की सरकार जिसको कि दलितों के विरोधी कहा जा सकता है, वो हमारे आज दमन करने के उसमें आ रखी है, दमन चक्र चला रही है। आपने देखा होगा कि रोस्टर जो अभी पूर्व सरकार यूपी में हमारा जो प्रदेश था, रोस्टर प्रणाली वहाँ भी वो वही है। यहाँ ऐसी अचानक क्या अवस्था आन पड़ी कि उसको 1 से 6ठे नंबर पर कर दिया गया। कारण क्या है कि अब प्रत्येक विभाग इतना छोटा सा प्रदेश है, यहाँ विज्ञप्तियाँ कितने कितने पद निकलती हैं, 2 निकलेंगी, 4 निकलेंगे। हमें आशंकित है, हम भयभीत हैं कि अब हमारे लोग इस प्रदेश में मुझे लगता है कि नौकरी बिल्कुल भी नहीं लेंगे, क्योंकि आरक्षण जो रोस्टर की प्रणाली बनाई दी गई है वो एकदम सरकार के द्वारा जो है उल्टा कर दिया गया है। इसी तरह।
टिहरी से बड़ी खबर आपको बता दें, खाई में गिरा है वाहन, हादसे में एक की मौत और 4 लोग घायल हुए हैं। घायलों को जिला अस्पताल में फिलहाल भर्ती कराया गया है इलाज के लिए। बड़ी खबर आपको टिहरी से बता रहे हैं, जहां एक वाहन खाई में गिर गया, हादसे में एक की मौत और 4 लोग घायल हैं। घायलों का इलाज चल रहा है जिला अस्पताल में। तो दर्दनाक हादसा हुआ है टिहरी में, जहां एक वाहन गहरी खाई में गिर गया और ये तस्वीरें आप देख सकते हैं कि वाहन के परखच्चे उड़ गए हैं इस हादसे में। एक की मौत और 4 लोग घायल बताए जा रहे हैं इस पूरी घटना में। घायलों को फिलहाल इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उनका इलाज जारी है। उत्तराखंड केवल देवभूमि ही नहीं बल्कि प्राकृतिक सौंदर्य से भरपूर नदियों और पर्वतों की भी भूमि है। आज टिहरी जिले का स्थापना दिवस है। टिहरी शहर भागीरथी और भिलंगना नदियों के संगम पर बसा एक छोटा सा शहर था। विश्व के बड़े बांधों में शामिल टिहरी बांध के निर्माण के फलस्वरूप टिहरी शहर पानी में डूब गया और टिहरी झील, जिसे आज सुमन सागर के नाम से जाना जाता है, उसका निर्माण हुआ। टिहरी शहर को विस्थापित करके नई टिहरी शहर में बसाया गया है। सन 1815 में टिहरी शहर अस्तित्व में आया था। टिहरी रियासत के काल में ही उत्तराखंड का पहला जन आंदोलन 1930 में हुआ, जब आजाद पंचायत के आह्वान पर सैकड़ों लोग तिलाड़ी के मैदान में सत्ता के विरोध में आ खड़े हुए और गोलियों से उन्हें भून दिया गया था। विकास के नाम पर आज टिहरी डूब चुकी है, लेकिन फिर भी टिहरी आज भी संघर्ष की प्रेरणा देती है, जन आंदोलनों की याद दिलाती है, श्रीदेव सुमन के जज्बे को, देशभक्ति को संभाले रखती है। वहीं टिहरी में बढ़ती ठंड ने लोगों की परेशानियां बढ़ा दी हैं, जिसको लेकर लोग सड़कों पर पाले से बचने के लिए चूना डाल रहे हैं। इससे सड़क दुर्घटनाएं ना हो सके। बताते चलें कि बढ़ती ठंड के कारण सड़कों पर पाला जमा हुआ है। इसके कारण सड़क पर गाड़ियां फिसल रही हैं और हादसों को न्योता दे रही हैं। अधिशासी अधिकारी राजेंद्र सजवाड़ ने बताया कि क्षेत्र में सभी डेंजर जोनों को चिन्हित करके उसमें चूना डाला जा रहा है। इसके साथ ही नगरपालिका के द्वारा भी लोगों की सुविधा के लिए बोर्ड लगाए गए हैं।
स्थान हमने चयनित कर दिए हैं। इसमें से मुख्यतः जो चंबा से डाइजर की जो रोड है उस पर जो है अक्सर पाला पड़ता है, उस पर जो हमारे द्वारा जो है चूना का छिड़काव किया जा रहा है। डूंगीधार क्षेत्र है, उसमें भी पाला पड़ता है, वहाँ भी हमारे द्वारा चूने का छिड़काव किया जा रहा है। और आपका बीपुरम वाली रोड, पेट्रोल पंप वाली रोड जो है वहाँ भी पाला गिरता है, वहाँ भी हमारे द्वारा जो है चूना का छिड़काव किया जा रहा है। साथ ही इन स्थानों पे हमारे द्वारा जो है बोर्ड लगाए गए हैं लोगों की सुविधा के लिए कि जिस पे लिखा हुआ है कि आप जो है सावधानी पूर्वक चलें।
चमोली में जिलाधिकारी चमोली स्वाति एस भदौरिया की अध्यक्षता में जिला चिकित्सालय प्रबंधन समिति की बैठक का आयोजन किया गया। बैठक का आयोजन गोपेश्वर जिला अस्पताल में किया गया। इस दौरान वित्तीय वर्ष 2019-20 में विभिन्न मदों में प्रस्तावित आय व्यय संबंधी प्रस्तावों पर चर्चा हुई। इसके साथ ही समिति द्वारा कई प्रस्तावों पर स्वीकृति प्रदान की गई। इस दौरान जिलाधिकारी ने अस्पताल में साफ सफाई व्यवस्थाओं का निरीक्षण कर मरीजों को बेहतर सुविधाएं मुहैया कराने के निर्देश दिए। इसके अलावा सीड मनी के अंतर्गत शरद ऋतु हेतु चिकित्सालय के वार्डों में वॉल माउंट हीटर स्थापित करके बेड साइड लॉकर और एसी लगवाने और अस्पताल में भर्ती रोगियों की भोजन सुविधा के लिए आवश्यक बर्तन क्रय करने की भी स्वीकृति प्रदान की गई। तो जिला चिकित्सालय प्रबंधन समिति की बैठक हुई डीएम स्वाति भदौरिया की अध्यक्षता में, जिसमें तमाम निर्देश दिए डीएम ने और इसके साथ ही अस्पताल में सफाई व्यवस्था का भी जायजा लिया डीएम ने। बता दें कि बैठक का आयोजन गोपेश्वर जिला अस्पताल में हुआ था, जिसमें कई प्रस्तावों पर स्वीकृति प्रदान की गई और जिलाधिकारी ने निरीक्षण कर मरीजों को बेहतर सुविधाएं मुहैया कराने के निर्देश दिए। बद्रीनाथ धाम में सीमा सड़क संगठन के कैंप के पास हिमस्खलन का खतरा बढ़ गया है। भारी बर्फबारी के बाद पूरे इलाके में शीतलहर का जबरदस्त कहर है। दरअसल बद्रीनाथ धाम में माड़ा जाने वाली सड़क पर बीआरओ का कैंप है। इसी कैंप के पास बड़ी मात्रा में बर्फ के टुकड़े गिरे। गनीमत ये रही कि उस वक्त सभी जवान और श्रमिक अपने अपने कैंप में थे। बर्फ गिरने की आवाज सुनकर कुछ श्रमिकों ने यह दृश्य अपने मोबाइल फोन में रिकॉर्ड कर लिया। तो भारी बर्फबारी के चलते हिमस्खलन का खतरा बढ़ गया है चमोली में और कहीं ना कहीं प्रशासन की भी चुनौती बढ़ गई है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ बर्फ की चादर में ढका हुआ है पूरा चमोली और हिमस्खलन का खतरा भी बढ़ गया है। बता दें आपको कि सड़क संगठन के कैंप के पास हिमस्खलन का खतरा लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। पूरे इलाके में जबरदस्त शीतलहर भी है।
प्रदेश सरकार भले ही विकास के लाख दावे और वादे करती हो, लेकिन धरातल पर कुछ और ही हकीकत बयां होती है। शासन और प्रशासन की ऐसी ही एक लापरवाही का मंजर सामने आया है। दरअसल गांव में सड़क ना पहुंचने से एक महिला ने बेटे को जन्म देने के फौरन बाद डोली का सहारा लिया और लोगों की मदद से अपने गांव पहुंची। वीडियो में आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि किस तरीके से एक मां और उसके नवजात शिशु को डोली के अंदर बिठाकर उसके गांव ले जाया जा रहा है। बताते चलें कि कई गांवों में आज भी सड़क नहीं पहुंचने से लोगों को रोज खासा परेशानी का सामना करना पड़ता है। बेरीनाग विकासखंड के हीपा गांव में हुई इस घटना ने सभी को हैरान कर दिया है। आखिर कब तक लोगों को इस तरीके की परेशानियों का सामना करना पड़ेगा और कब सरकार की आंखें खुलेंगी, ये बड़ा सवाल है। तो ये तस्वीरें साफ तौर पर शासन प्रशासन के दावों की पोल खोल रही हैं, जहां सरकार बड़े बड़े दावे करती है मंचों से, लेकिन कहीं ना कहीं ये तस्वीरें उन दावों पर पानी फेरने में। हमारे साथ हमारे सहयोगी प्रदीप फोन लाइन पर मौजूद हैं। प्रदीप, तस्वीरें साफ तौर पर बयां कर रही हैं कि जहां विकास के बड़े बड़े दावे किए जाते हैं, वहीं विकास जमीनी स्तर पर कितना नजर आता है, जहां एक मां को नवजात शिशु के साथ डोली में बैठाकर ले जाना पड़ा उसके गांव।
जी आदित्य, विकासखंड बेना का दुरुस्त गांव हिपा, जहां पर सड़क से महरूम होने से लगातार ग्रामीण क्षेत्र के सड़क के लिए मांग कर रहे हैं, लेकिन आज भी गांव में सड़क न होने से प्रसव वाली महिलाएं और जो बीमार व्यक्ति होते हैं उनको जिसको लेकर लंबे समय से ग्रामीण सड़क की मांग कर रहे हैं।
प्रदीप, आपकी आवाज साफ हम तक नहीं पहुंच पा रही है। फिलहाल तमाम जानकारी के लिए धन्यवाद आपका। खबरों में आगे बढ़ेंगे। द्वाराहाट में राजकीय इंटर कॉलेज में समग्र शिक्षा अभियान के तहत निष्ठा कार्यक्रम की शुरुआत की गई। इसके लिए 5 दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। बताया गया कि ये एक देशव्यापी कार्यक्रम है जिसमें 92 लाख शिक्षक भाग ले रहे हैं। इस प्रशिक्षण में NCERT के माध्यम से शिक्षा की नई विधियों की जानकारी देना है, जिससे कि विद्यालय प्रमुख और शिक्षकों का शिक्षा के क्षेत्र में सर्वांगीण विकास हो सके।
अंदर एक निष्ठा का प्रशिक्षण जो चल रहा है इस समय, वो पूरे हमारे जूनियर हाई स्कूल और प्राइमरी शिक्षकों के लिए, हेडमास्टर से लेकर सहायक अध्यापकों के लिए पूरा प्रशिक्षण चल रहा है, जिसमें बच्चे का कौशल डेवलपमेंट से लेकर बच्चे की जो मानसिक और शारीरिक सारी गतिविधियां हैं उन पर एक मॉड्यूल यहाँ पर रखा गया है। और साथ ही जो है एक अभी आज ही जो एक मॉड्यूल चला है कि नेतृत्व विकास के किस प्रकार से वहाँ पर प्रधानाध्यापक अपने विद्यालय में जो है कैसे नेतृत्व कर सकता है और किस प्रकार से हम स्कूल के माहौल को बेहतर बना सकते हैं और साथ ही किस प्रकार से बच्चों में हम शिक्षा के प्रति जागरूकता और समाज के प्रति जागरूकता और जो हमारी सरकारी शिक्षा व्यवस्था हो उसको कैसे कर सकते हैं, एक नई पहल जो है निष्ठा के माध्यम से केंद्र सरकार की पहल है।
मसूरी में आयोजित विंटर लाइन कार्निवाल में स्थानीय लोग और पर्यटक जमकर लुत्फ उठा रहे हैं। कार्निवाल में लोक नृत्य किए गए। वहीं जौनपुर से आए छोटे कलाकारों द्वारा भी देवी देवता की डोली वर आधारित नृत्य प्रस्तुत किए गए, जिसने सभी के मन को मोह लिया। इसके साथ ही इस दौरान बगवाल कार्यक्रम का आयोजन भी किया गया। कलाकार राजेंद्र रावत ने बताया कि उत्तराखंड को पांडवों की धरती भी कहा जाता है।
टूरिस्ट आए, उनका भी दिल से धन्यवाद और प्रणाम करती हूँ।
मान्यता है कि पांडव यहीं से सर्वांग रोहिणी के लिए गए थे और इसी कारण उत्तराखंड में पांडव पूजन की विशेष परंपरा है। वहीं डीएम ने बताया कि त्योहारों के पारंपरिक स्वरूप को बचाए रखने की दिशा में क्षेत्र में बगवाल कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिससे स्थानीय लोगों के साथ पर्यटकों को अपनी संस्कृति से रूबरू करवाया जा सके और पर्यटन को बढ़ावा मिल सके।
टूरिस्ट आए, उनका भी दिल से धन्यवाद और प्रणाम करती हूँ।
जो पहचान है हमारा उत्तराखंड का संस्कृति और व्यंजनों का जो प्रमोट करने का जो मकसद है, उसका एक आज बहुत बड़ा एक स्वरूप है। हमारा उत्तरकाशी का टीम जो है, एंटायर टीम आए हैं, बगवाल जो कराते हैं जो इवेंट, वो आज यहाँ पे कर रहे हैं। तो ये जो है अपने आप में यहाँ का पर्यटक जितने भी लोग देश विदेश से आए हैं, सभी लोग जो है उसका एक रियल उत्तराखंड का फ्लेवर जो है उनको देखने के लिए जो है मिल रहा है। तो इसलिए जो है उत्तरकाशी से जो भी टीम आए हैं वो उनके लिए जो है हम लोग हार्दिक धन्यवाद देते हैं।
वहीं कोटद्वार के राजकीय शशिधर भट्ट स्पोर्ट्स स्टेडियम में नेशनल फुटबॉल टूर्नामेंट का उद्घाटन किया गया। 9 दिनों तक चलने वाले गढ़वाल कप में कैबिनेट मंत्री यशपाल आर्य और हरक सिंह रावत बतौर मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने दीप प्रज्वलित कर इस नेशनल फुटबॉल टूर्नामेंट का उद्घाटन किया। फुटबॉल प्रेमियों में इस टूर्नामेंट के आयोजन को लेकर भारी उत्साह देखने को मिल रहा है। बताते चलें कि देश के अलग अलग राज्यों से लगभग 12 टीमें इस टूर्नामेंट में भाग ले रही हैं। कैबिनेट मंत्री हरक सिंह रावत ने कहा कि इस स्टेडियम के लिए विधायक निधि से 25 लाख रुपए की धनराशि दी गई है। वहीं खिलाड़ियों के लिए आफत बन चुके स्टेडियम के सटे ट्रेंचिंग ग्राउंड के बारे में कहा गया कि जल्द ही इस ट्रेंचिंग ग्राउंड को यहां से हटाया जाएगा।
और आप देखेंगे ऊपर टाइल्स के लिए, शौचालय के लिए मैंने 25 लाख रुपए दिया था और कुछ काम हुआ भी है। टाइल्स लगी हैं जो ऊपर बैठने के लिए। उधर कुछ जो इंडोर स्टेडियम है उसके लिए भी मैंने धनराशि दी है 10 लाख रुपया विधायक निधि से। लेकिन इनका जो स्पोर्ट्स जिला युवा कल्याण जिला खेल अधिकारी था, इनका कहना था कि उसके लिए हमारे पास धनराशि पहले से है।
वहीं हरिद्वार में स्थित गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय में आयोजित 5 दिवसीय स्वामी श्रद्धानंद हॉकी टूर्नामेंट का समापन हो गया है। टूर्नामेंट के फाइनल मैच में शाहबाद मारकंडे की टीम ने ट्रॉफी पर कब्जा किया। इस मौके पर कैबिनेट मंत्री मदन कौशिक ने विजेता और उपविजेता टीम को पुरस्कार देकर सम्मानित किया। इसके साथ ही उन्होंने खिलाड़ियों को बधाई दी और कहा कि गुरुकुल हॉकी मैदान से मेजर ध्यानचंद जैसे कई महान खिलाड़ी खेले और हॉकी में देश का नाम रोशन किया। उन्होंने खिलाड़ियों के उज्जवल भविष्य की कामना की।
और ये एक ऐसा मैदान है जिस पर ध्यानचंद से लगाकर अनेक प्रकार के अनेक प्रतिष्ठित खिलाड़ियों ने भारत के और गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय को गौरव हमें बनाया है। आज राज्य में गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय का जहां प्राचीन परंपरा और प्राचीन पद्धति और प्राचीन ऐसे संस्कारों को लेकर शिक्षा का केंद्र है, वहीं आधुनिक शिक्षा के रूप में भी गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय को जाना जाता है। इस अवसर पर मैं सभी गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय के टूर्नामेंट के जितने भी हमारे कराने वाले अधिकारी हैं उन सबको बधाई शुभकामनाएं, और जो हमारी टीमें यहाँ आई उनको भी बधाई शुभकामनाएं। तो जब शुभारंभ था, कुलाधिपति श्री सतपाल जी यहाँ थे, मुख्यमंत्री जी भी थे, तब इस बारे में चर्चा हुई थी और मैं उम्मीद करता हूँ कि जल्दी ही यहाँ एक वैसे हरिद्वार में एक टूर्नामेंट के माध्यम से एक आधुनिक ग्राउंड तैयार हो रहा है। मुझे उम्मीद आने वाले समय में गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय के इस मैदान को हम टर्बो ग्राउंड के रूप में देखेंगे।
रुड़की में पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। सिविल लाइंस कोतवाली पुलिस ने एक अंतर्राज्यीय वाहन चोर गिरोह का भांडाफोड़ किया है। पुलिस ने गैंग के 4 सदस्यों को पकड़ा है, जिनके पास से पुलिस ने एक तमंचा और चोरी की 11 बाइकें बरामद की हैं। पुलिस के मुताबिक चोर उत्तराखंड समेत आसपास के राज्य हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश के जिलों से बाइक को चोरी करते थे। इस मामले में एसएसपी सेंथिल अबुदई कृष्णराज एस ने बताया कि पुलिस को मुखबिर से सूचना मिली थी कि कुछ वाहन चोरी की स्कूटी को कलियर में बेचने के लिए लेकर जा रहे हैं। हरकत में आई पुलिस ने चोरों की घेराबंदी के लिए हरिद्वार रोड स्थित एक वर्कशॉप के पास चेकिंग अभियान चलाया। इसी दौरान पुलिस को रुड़की की ओर से 4 लोग आते दिखाई दिए। पुलिस ने जब उन्हें रुकने का इशारा किया तो उन्होंने भागने की कोशिश की, लेकिन पुलिस ने उन्हें दबोच लिया। पूछताछ करने पर पता चला कि पकड़ी गई बाइकें चोरी की हैं। इसके बाद पुलिस ने चारों को हिरासत में ले लिया।
वहीं जिला पंचायत अध्यक्ष दीपिका बोहरा का बेरीनाग क्षेत्र में पहुंचने पर लोक निर्माण विभाग के अतिथि गृह में भाजपा कार्यकर्ताओं ने जोरदार स्वागत किया। जहां इस मौके पर जिला पंचायत अध्यक्ष दीपिका बोहरा ने कार्यकर्ताओं सहित स्थानीय लोगों की समस्याओं को सुना। इसके बाद उन्होंने कहा कि प्रत्येक गांव में जाकर लोगों की समस्याओं को सुना जाएगा और न्याय पंचायत स्तर पर शिविर लगाकर ग्रामीणों की समस्याओं का समाधान किया जाएगा। इस मौके पर ब्लॉक प्रमुख विनीता बाफिला, पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष वीरेंद्र बोहरा सहित जिला पंचायत सदस्य मौजूद रहे।
4 सदस्य चुनकर आए हैं। इनकी समस्याओं को, वैसे तो पूरी जिले पंचायत की समस्या मेरी प्राथमिकता में है, लेकिन आज मुझे यहाँ आने का अवसर मिला है। ये भी मेरा जिला पंचायत क्षेत्र है और मैं इन समस्याओं को प्राथमिकता से उठाऊंगी। मुझे बहुत खुशी है कि हमारी मातृशक्ति बहुत संख्या में जिला पंचायत में आई है।
उत्तराखंड में शीतलहर का प्रकोप थमने का नाम नहीं ले रहा है। पारा लगातार गिर रहा है और बर्फीली हवाएं हाड़ कंपा रही हैं। देहरादून सहित ऋषिकेश, हरिद्वार, उधम सिंह नगर, हल्द्वानी में सुबह घना कोहरा छाया रहा। चमोली जिले के गोपेश्वर में तापमान 4 डिग्री रहा। जोशीमठ में 2 डिग्री, बद्रीनाथ धाम में तापमान -6 डिग्री, हेमकुंड में -13 डिग्री, सतोपंथ में -14 डिग्री, घाट विकासखंड के रामड़ी गांव में -1 डिग्री, पोखरी के मोहनखाल क्षेत्र में 1 डिग्री, लोहागंज में 1 डिग्री और पाड़ा ईरानी -2 डिग्री तापमान रहा। वहीं हरिद्वार में बढ़ती ठंड ने लोगों की परेशानियां बढ़ा दी हैं। मौसम में अत्यधिक ठंड, कोहरे और पाले को लेकर प्रशासन ने कक्षा 12 तक के सभी स्कूलों को बंद कर दिया है। तराई क्षेत्र में कोहरे का प्रकोप लगातार जारी है। वहीं राज्य मौसम विज्ञान केंद्र के निदेशक विक्रम सिंह ने बताया कि 31 दिसंबर से मौसम का मिजाज बदलेगा और पश्चिमी विक्षोभ के कारण 1 और 2 जनवरी को बारिश होने के साथ ही 2200 मीटर से अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में बर्फबारी भी हो सकती है। जहां एक और पूरे देश में आर्थिक मंदी का दौर है, वहीं एक और मार व्यापारियों को मौसम की झेलनी पड़ रही है। बढ़ती ठंड के चलते पारा इतना अधिक हो चुका है कि ठंड के मारे ग्राहक बाजार का रुख नहीं कर रहे। ऐसे में व्यापारियों के सामने अपनी रोजी रोटी के संकट के लाले पड़ गए हैं। इस बीच हमारे संवाददाता ने मौसम की बेरुखी को देखते हुए रुड़की के बाजारों का हालचाल जाना तो बेहद ही अलग नजारा देखने को मिला। बाजारों से रौनक बिल्कुल ही गायब थी और व्यापारियों के चेहरे मुरझाए हुए थे। व्यापारी ग्राहकों का इंतजार टकटकी लगाकर कर रहे हैं। वहीं जब व्यापारियों से बात की गई तो उन्होंने कहा कि पहले ही आर्थिक मंदी से वे लोग गुजर रहे हैं और अब बढ़ती ठंड के कारण ग्राहक बाजार में नहीं आ रहा, जिसके चलते उनका व्यापार ठप हो गया है। वहीं चमोली के गैरसैंण में पुलिस ने जन जागरूकता अभियान के जरिए लोगों को जागरूक किया। पुलिस ने गैरसैंण क्षेत्र से बाइक रैली निकालकर लोगों को यातायात नियमों के प्रति जागरूक किया। इसके साथ ही सोशल मीडिया पर अफवाह फैला रहे अफवाहों से बचने की अपील की और हेलमेट और सीट बेल्ट पहनकर वाहन चलाने की पुलिस ने अपील की।
इन्हीं खबरों के साथ उत्तराखंड लाइव में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।